बेंगलुरु की एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कंपनी में काम करने वाले इंजीनियर atul subhash की खुदकुशी ने हर किसी को चौंका दिया। 24 पन्नों का लेटर और एक वीडियो बनाकर जान देने वाले atul subhash की मौत के बाद दहेज उत्पीड़न, घरेलू हिंसा को लेकर कानूनों पर भी चर्चा तेज हो गई है। खासतौर पर atul subhash की मनोदशा की बात की जा रही है कि आखिर उन्होंने इतना बड़ा कदम कैसे उठा लिया। उन्होंने पत्नी nikita singhania पर उत्पीड़न, जबरन दौलत वसूलने और बच्चे को दूर करने का आरोप भी लगाया है और यही कारण दिया है कि वो इस कारण से अपनी जान दे रहे हैं। यही नहीं, उन्होंने इस मामले की सुनवाई कर रही फैमिली कोर्ट की जज रीता कौशिक पर भी घूस लेने का आरोप लगाया है। atul subhash ने खुदकुशी से पहले जो वीडियो बनाया है उसमें उन्होंने 3 आखिरी इच्छाएं जाहिर की हैं। atul subhash ने कहा है कि मेरा मानना है कि खुद को खत्म करना ही मेरे लिए बेस्ट है। मैं जो पैसे कमा रहा हूं उससे मेरे दुश्मन बलवान हो रहा है। वो पैसा मेरे और मेरे परिवार के खिलाफ ही इस्तेमाल हो रहा है और ये चक्र खत्म नहीं होगा। इसके आगे वो कहते हैं कि मेरी कुछ आखिरी इच्छाएं हैं। मुझे अपनी पत्नी से कोई उम्मीद तो नहीं है, लेकिन एक इच्छा है कि वो मेरे बच्चे को माता पिता को सौंप दें। वो कहते हैं कि मेरी पत्नी के पास कोई वैल्यूज नहीं है, लेकिन मेरे माता पिता बच्चे को अच्छे से रख सकेंगे। उसके पास बच्चे को पालने की समझ नहीं है और वो खुद तो कह ही रही है कि उसके पास पैसे नहीं है। एक इच्छा ये है कि मेरे परिजन जब भी निकिता और उसके परिवार वालों से मिले तो कैमरे के सामने मिले। atul subhash ने कहा कि मेरी दूसरी इच्छा ये है कि मेरी मौत के बाद शरीर को पत्नी और उसके परिवार को कोई व्यक्ति छूने ना पाए, उन्हें आसपास भी ना आने दिया जाए। तीसरी इच्छा जताते हुए atul subhash कहते हैं कि मेरा अस्थि विसर्जन तब तक ना किया जाए जब तक मेरा उत्पीड़न करने वालों को सजा ना मिले। यदि इतना सब होने के बाद भी अदालत उत्पीड़न करने वालों को बरी कर दे तो फिर अस्थियों को कोर्ट के बाहर ही किसी गटर में डाल दिया जाए। मेरी कोर्ट से अपील है कि मेरे परिजनों को परेशान न किया जाए, अब इस मामले से उन्हें राहत दी जाए। आपको बता दें कि atul subhash के भाई विकास मोदी का कहना है कि उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा था। बेंगलुरु से 40 बार अदालत में पेशी के लिए वो jaunpur गए थे। इसके अलावा उन पर कुल 9 फर्जी केस लादे गए थे। वो किसी एक मामले में बरी हो जाते थे तो नया केस थोप दिया जाता था। निकिता भाई से सेटलमेंट के एवज में 3 करोड़ रुपए की डिमांड कर रही थी। अदालत ने उसे 40,000 रुपए गुजारा भत्ता देने का आदेश दिया था। इसके बाद भी वो प्रति महीने 2 लाख रुपए की मांग कर रही थी। पूरे देश में सुर्खियां बटोर रहे बेंगलुरु के इंजीनियर atul subhash आत्महत्या केस में अब कर्नाटक पुलिस भी jaunpur पहुंच गई है। पीड़ित परिजन की तरफ से अतुल के ससुराल वालों के खिलाफ मामला दर्ज हो गया है, जिसके लिए बेंगलुरु पुलिस यहां पहुंची है। इससे पहले jaunpur पुलिस ने एक दिन पहले ही आधिकारिक सूचना नहीं मिलने की बात कही थी। तो वहीं कथित तौर पर आरोपी पत्नी nikita singhania की मां और भाई घर छोड़कर निकल गए हैं। लड़की के चाचा ने सभी आरोपों को झूठा बताया है। अतुल के भाई विकास की तरफ से बेंगलुरु में nikita singhania, उसकी मां, भाई और ताऊ के खिलाफ आत्महत्या के लिए उकसाने की FIR दर्ज की गई है। पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। बेंगलुरु टीम की एक टीम उत्तर प्रदेश के jaunpur पहुंच चुकी है। चारों आरोपियों से पूछताछ करने वाली है। इससे पहले jaunpur के एसपी अजय पाल शर्मा ने बताया था कि इस मामले में बेंगलुरु पुलिस ने अब तक हमसे संपर्क नहीं किया है। तो वहीं आपको बता दें कि निकिता के चाचा सुशील सिंघानिया का कहना है कि पिछले 3 साल से मुकदमा चल रहा है, लेकिन अब अचानक क्या हो गया, हम लोग दोषी नहीं हैं। वीडियो में जो भी आरोप लगाए गए हैं उसका जवाब निकिता की तरफ से ही जल्द दिया जाएगा। हमें कोर्ट और न्याय पर विश्वास है। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने प्रकरण की जांच करते हुए इस मामले को हर एंगल से समझे जाने की भी बात कही है। Video desk, amarujala.com।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।